Good morning friends, ajay recipes में आपका स्वागत है। कोरोना काल है, सभी को इम्यूनिटी की बेहद ज़रूरत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं किस टाइप से आप घर पे उपलब्ध सामग्री के आधार पे इम्यूनिटी बूस्ट कर सकते हैं। Immunity booster powder की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, जिसमें हम आपको बताएंगे आप एक शानदार पाउडर अपने घर पे तैयार कर सकते हैं जो बच्चों को, बड़ों को, सभी को बेहद फ़ायदेमंद रहेगा, जिससे आपकी इम्यूनिटी भी बेहद स्ट्रांग रहेगी। चाहे आपके कोरोना हुआ हो या ना हुआ हो, दोनों में ही ये पाउडर बेहद फ़ायदेमंद रहेगा और जो जो किचन में उपलब्ध सामग्री होगी उससे ही आप इसको तैयार कर सकते हैं। आइए मैं आपको बताता हूँ immunity booster powder की रेसिपी, जिसे आप घर पे बड़ी आसानी से तैयार कर सकते हैं। आपकी हेल्थ का, सेहत का खजाना है ये पाउडर। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें ताकि आपके बच्चे भी यदि कोरोना से जूझ रहे हों तो आप उन्हें ये शानदार मज़ेदार रेसिपी दे सकें। इसके लिए मैंने बादाम लिए हैं, 25 ग्राम बादाम लिए हैं। मैंने सारी क्वांटिटी बराबर बराबर में ली है। बादाम सेहत का खजाना होता है। बादाम आपके वेट लॉस का काम करता है, memory को तेज़ करता है। बादाम के साथ साथ काजू लिए हैं, जो काजू में बेहद मात्रा में प्रोटीन्स होते हैं, वसा होता है, जो आपकी हड्डियों को मजबूत करता है, आपको कैलोरीज देता है। इसके अतिरिक्त मखाने लिए हैं, मखाने में विटामिन बी बेहद मात्रा में होता है, ये भी आपकी सेहत का खजाना है, ये बेहद आवश्यक है। मखाने के साथ साथ हमने यहाँ पर पाउडर लिया है, नारियल का बुरादा या फ्रेश नारियल भी ले सकते हैं। इसकी जगह नारियल को मैंने घिस करके पाउडर फॉर्म में लिया है। इसके अतिरिक्त मैंने यहाँ पे अखरोट लिए हैं। अखरोट आपकी बॉडी को मजबूत करता है, हड्डियों को मजबूत करता है। यदि किसी तरह की शारीरिक कमजोरी आ जाती है तो उसको भी दूर करने का काम करता है। इसके अतिरिक्त मैंने यहाँ पे मतीरे के बीज लिए हैं, ये ठंडक प्रदान करते हैं, ये आपकी हेल्थ और डाइजेशन सिस्टम को स्ट्रांग बनाते हैं, ये आपकी गर्मी जो होती है वो भी निकालते हैं। ये मतीरे के बीज बेहद फ़ायदेमंद रहते हैं। ओट्स लिए हैं, ओट्स आपके वेट बढ़ा घटाने का काम करता है। इसमें विटामिन बी भरपूर मात्रा में होता है, इसमें कैलोरीज भरपूर मात्रा में होती है। इसके अतिरिक्त मैंने पॉपी सीड्स लिए हैं, खसखस भी जिन्हें कहते हैं, खसखस फ़ायदेमंद रहता है, ये आपकी गर्मी को कम करने का काम करता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है। तिल लिए हैं, सफ़ेद तिल, सफ़ेद तिल मैंने 10 ग्राम ही लिए हैं, बाकी सभी सामग्री 25 ग्राम ली है। यहाँ पे मैंने 8 से 10 काली मिर्च ली है। काली मिर्च आप लें तो कम ही लें, बहुत ज़्यादा आपको नहीं लेनी है। इन सबको हम किसी मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके इनों का पाउडर बनाएंगे। यहाँ पे यह ध्यान रखें, मैंने इसमें शुगर का इस्तेमाल नहीं किया है। यदि आप मीठा पाउडर बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे मिश्री डाल सकते हैं, थोड़ी सी चीनी डाल सकते हैं ताकि आपको एक मीठा पाउडर तैयार हो सके। जिन लोगों को डायबिटीज़ होती है वो मीठा खाना पसंद नहीं करते, इसलिए मैंने मीठा का उपयोग नहीं किया है। इन सबको डाल करके आप मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके इनका पाउडर तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक पाउडर तैयार हो गया। ये पाउडर आप रोज़ रात को सोते समय एक ग्लास दूध में डाल करके पिएं या अपने बच्चों को सुबह भी आप दे सकते हैं। एक चम्मच आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी, बेहद भरपूर एक चम्मच आपके बच्चों के लिए, आपके लिए सफिशिएंट रहेगी। आप इसे दूध में मिला करके या गर्म पानी के साथ में ले सकते हैं। ये सेहत का खजाना है, इससे आपकी हड्डियां मजबूत होगी। यदि आपके कोरोना काल में किसी तरह की कोई बीमारी हो गई है, कोरोना लग गया है, तो ये उसको दूर करने का काम करेगा, आपके डाइजेस्ट सिस्टम को स्ट्रांग बनाएगा। यदि आपकी कोरोना से कमजोरी आ गई है, हड्डियां कमज़ोर हो गई है, पाचन शक्ति कमज़ोर हो गई है, तो ये एक चम्मच दूध में आप जब मिला करके इसको पियेंगे तो आपकी सारी बॉडी की इम्यूनिटी को ये रिकवर करेगा, आपकी बोन्स को मजबूत करेगा, आपकी जो त्वचा की जो नियमित रूप से सफाई होती है वो भी ये पाउडर का काम करेगा। आप इसे नियमित रूप से इस्तेमाल करें, रोज़ रात को दूध, गर्म दूध में आप ले सकते हैं। यदि आपको चीनी नहीं पसंद हो तो आप दूध में शहद डाल करके एक चम्मच पाउडर डाल करके ले सकते हैं। इस तरीके से आप इस पाउडर को इस्तेमाल करेंगे तो आपके जितने भी बॉडी को लेकर के जो कमजोरी है, शारीरिक कमजोरी है, वो सब दूर हो जाएगी। यदि आप अ, किसी तरह की सेक्सुअल प्रॉब्लम से भी जूझ रहे हैं तो वो भी इसमें दूर हो सकती है। आप रोज़ एक चम्मच रात को दूध, गर्म दूध में इसको लें तो आपकी जितनी भी थकावट है, कमजोरी है, वो भी इससे दूर होगी। ये आपकी immunity booster का काम करेगा, ये सेहत का खजाना है। आप इस तरह से इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको जितने भी शारीरिक प्रॉब्लम्स हैं उसको सॉल्व करने में मदद मिलेगी, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, आपकी जो हड्डियों की मजबूती है वो होगी। आप इस वीडियो को अंत तक देखें। थैंक्स।